अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि कतर में फीफा विश्व कप 2022 आयोजित किया गया। फुटबॉल विश्व कप की बात कर रहा हूं। और इसमें आप देखेंगे कि अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराकर एक कप अपने नाम किया है, यानी कि विजेता कौन बना है? अर्जेंटीना। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तब आपको मालूम होगा कि इस तरह के खेलों से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं। तो चलिए इसके बारे में एक ओवरव्यू हम लोग ले लेते हैं। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं तो उनका आंसर आप लोग आसानी से दे पाएंगे। कुछ पिक्चर्स आपके सामने दिखाई दे रही होगी। चलिए एक बार सबसे पहले हम लोग कतर को देखते हैं, जहां ये खेल आयोजित किया जा रहा था। तो आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और यहाँ आप लोग देखेंगे तो आपको कतर देखने को मिलेगा। यहाँ ये कतर है और पश्चिमी एशिया का एक देश है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। दोहा इसकी राजधानी आपको देखने को मिलेगा। देखिए फारस खाड़ी आप लोगों को यहीं देखने को मिलेगी। अगर हम लोग अर्जेंटीना की बात करें तो आप लोग चलिए दक्षिण अमेरिका, यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगा अर्जेंटीना। ये है अर्जेंटीना, ये विजेता रहा है। कौन रहा है? अर्जेंटीना ने ये कप जीता है। और दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी भाग में आप लोगों को देखने को मिलेगा ये। और इसकी राजधानी की अगर हम लोग बात करें तो ब्यूनस आयर्स इसकी राजधानी है। किसकी? अर्जेंटीना की। ठीक है, ये आप लोगों को राजधानी। और किसे हराया है तो आप देखेंगे ये फ्रांस आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये है फ्रांस। क्या? फ्रांस। और फ्रांस की बात करें तो आप देखेंगे इसकी राजधानी क्या देखने को मिलेगी? पेरिस इसकी राजधानी। ठीक है, और ये आप लोगों को यूरोप में देखने को मिलेगा, तो ये आप लोग याद रखिएगा। एशिया में हुआ है, दक्षिण अमेरिका ने जीता है, और आप देखिए यूरोप में जो देश है ये हारा है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग फीफा विश्व कप के बारे में बात कर लेते हैं। तो वैसे आपको बता दूं कि फीफा की अगर हम लोग बात करें ना तो इसका पूरा नाम federation international de football association है। तो इसका पूरा नाम भी याद रखिएगा, कई बार इस तरह के भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो यह विश्व में सबसे प्रतिष्ठित प्रतियोगिता है जो प्रत्येक चार साल में एक बार आयोजित की जाती है। कितने? चार साल में आयोजित हो, होती है। जैसे मान लीजिए कि अभी 2022 में हुई है, अब 2026 में होगी। ठीक है, और पहला फीफा विश्व कप कब हुआ था? 1930 में उरुग्वे में आयोजित हुआ था, और उरुग्वे ने ये विश्व कप जीता था। उरुग्वे में हुआ था 1930 का पहला और उरुग्वे ने ही जीता था। अगर ट्रॉफी की बात करें तो 1930 से 1970 तक दिया जाने वाला ट्रॉफी कप जूल्स रिमेट ट्रॉफी था, जिसका नाम उस फ्रांसीसी व्यक्ति के नाम पर रखा गया था जिसने टूर्नामेंट का प्रस्ताव रखा था। 1970 में प्रतियोगिता के लिए फीफा विश्व कप नामक एक नई ट्रॉफी की शुरुआत की गई है। जीतने के बाद जो ट्रॉफी मिलती है ना, उसी की बात हो रही है। अगर हम लोग 2022 के कुछ बिंदु देखें तो फीफा विश्व कप 2022 के प्रमुख बिंदु पुरस्कारों की, तो फीफा ने पूरे विश्व कप में खिलाड़ियों के शानदार प्रदर्शन को मान्यता देने के लिए कई पुरस्कारों की घोषणा की है। गोल्डन बूट किसे मिला है? ये आप देखें किलियन एम्बाप्पे को मिला है। गोल्डन ग्लोब ये एमी एमिलियानो मार्टिनेज को मिला है। गोल्डन बॉल लियोन लियोनेल मेसी को मिला है। युवा खिलाड़ी का एंजो फर्नांडीज को मिला है। फीफा फेयर प्ले अवार्ड ये इंग्लैंड को दिया गया है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फीफा विश्व कप आधिकारिक बॉल आप लोगों को देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर। अल रेहला अर्थ, इसका मतलब है अर्थ यात्रा। चौदहवीं शताब्दी के खोजकर्ता इब्न बतूता द्वारा लिखित एक यात्रा वृतांत का संदर्भ है। अल रेहला पहली फीफा विश्व कप गेंद है और जिसे विशेष रूप से केवल वाटर बेस्ड इंक और गोंद से तैयार किया गया है। अल रेहला का इस्तेमाल क्वार्टर फाइनल तक के इवेंट में किया जाना था। अल रेहला फीफा डब्ल्यूसी 2022 के सेमीफाइनल और फाइनल में अल हिल्म ने जगह ले ली थी। ये फुटबॉल की बात हो रही है, ये आप देखिएगा। और आप देखेंगे पहले फीफा बस फीफा विश्व कप 1930 के समय कोई आधिकारिक गेंद नहीं थी और दोनों finest final finalist Uruguay T model ball और अर्जेंटीना टी एंटो अपनी अपनी गेंदें लेकर आए थे। तो शुरुआत की बात हो रही है कि दोनों अपनी अपनी गेंदें लाए थे, उसी से खेला था। दुनिया के दो तिहाई से अधिक फुटबॉल पाकिस्तान में बनते हैं और सियालकोट इसका प्रमुख भी निर्माण केंद्र है, जो पाकिस्तान आप लोग देखते हैं ना पड़ोसी, उसी में। आधिकारिक प्रतीक की बात करें तो फीफा विश्व कप 2022 का आधिकारिक प्रतीक लाइव है। क्या है? लाइव है। और अरबी भाषा में लाइव का अर्थ होता है सुपर स्किल्ड प्लेयर, तो ये भी याद रखिएगा, कई बार पूछ लेता है इस तरह के क्वेश्चंस भी। ये फीफा विश्व कप 2022 का आधिकारिक प्रतीक क्या है? लाइव है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। एक और बात बता दूं, 1942 और 1946 में फुटबॉल विश्व कप नहीं हुए थे। ये आप लोगों को इसलिए बता रहा हूं क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के कारण ये नहीं हो पाए थे, उसके बाद बराबर ये हुए हैं, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और आप सभी जानते हैं कि 1930 से शुरू हुए हैं। कब से? 1930 से ये शुरू हुए थे।
इसी तरह के क्वेश्चंस पूछ लेगा आपसे, क्या करेगा, इसी तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछ लेगा और कुछ नहीं करेगा। चलिए, मुझे लगता है कि अगर क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछा जाएगा तो आसानी से आप लोग उसका जवाब दे पाएंगे। इसमें कौन जीता है? अर्जेंटीना जीता है और फ्रांस हारा है, ठीक है। और कहाँ हुए थे? कतर में हुए थे। अब कब होंगे? चार साल बाद, यानी कि 2026 में होंगे, ठीक है। और लेकिन आप देखिए हर चार साल बाद होते हैं, लेकिन 1942 का साल छोड़ दीजिए, 1946 का साल छोड़ दीजिए, इन दो बार नहीं हुए हैं, ठीक है, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के कारण नहीं हो पाए थे। ये भी आप लोग याद रखिएगा।